नवशकार मित्रों, हर्मान जी माराज हर प्रकार के दुखों का निवारन करने वाले और हमारे हर प्रकार के कष्ट दूर करते हैं बायू पुत्र होने के साथ साथ बगवान महावीर हमारे शरीर के हर प्रकार के कष्टों का निवारन भी करते हैं और हमारे हर प्रकार के शत्रों से हमारी रक्षा करते हैं इसलिए हनमान जी के उपासना कल्यूग में विशे सुरूप से फल दाई है हर प्रकार के हनमान जी की भक्त इस मंतर के अधिकारी है जो कि आपको मैं आज बताने जा रहा हूँ यह बर मंतर बड़ा ही चमतकारी है बशर्ते शुरुवात में इस मंतर को सिद्ध किया ज़रूरी है प्रसी दिन एक माला इस मंतर के करके ग्यारा दिन इस मंतर का जब किया जाता है उसके पश्चाते मंतर सिद्ध होता है और किसी अवश्य कारे से निकलने से पहले मातर तीन बार इस मंतर का उच्छारण करके अगने अगने निकला जाए अवश्य हमें उस कारे में सफलता मिलती है और मंतर का जब करने के लिए हर्मान जी के मंदिर जाकर के लाल आसन लाल पुष्प साथ लेकर जाएं लाल आसन परिब्राजबानों करके लाल पुष्प हरुमान जी महाराज को अर्पित करें और उसके पश्चात इस मंतर का जब करें गुगल या दूब जलाएं और हरुमान जी को लाल मिठ है का भोग लगाएं या रोट का भोग लगाएं तत्पश्चाथ आप इस मंतर की कम से कम एक माला हनमान जी के अवश्च करें उसके पश्चाथ नित्य प्रति दिन सुबह शाम एक-एक माला इस मंतर के करें और हनमान जी का पूचन करें ग्यारा दिन के बाद ये मंत्र सिद्ध होता है उसके परश्चात किसी विपकार के कारे में अगर मारी बादा आ रही हो वह बादा वश्यदूर हो जाती है और धीरे धीरे विक्तिकास में अपने अनुकूल होने रगता है इस मंत्र इस परगार है ओम रीम श्रीम क्लीम ओम रीम अन्जनेयाय वायपुत्राया महाबलाया शीता शोक निवारनाया श्रीराम चंधरायआपादूकाया दूकाया नही का ses शरीर रिष्ट निवार नाय ममशतुरसनय मनझखै बंजए ममरक्षरक्षनमग स्वाहा इस मंतर का जब किसी भी दिन शुरू के जा सकता है और किसी भी दिन शुभ्मोरत लेकरके प्रतरकाल या सायमकालों वर इस मंतर का जब करें और हनमान जी के मंदर में चाकर के इस मंतर का जब करें अन्य थे हनमान जी की तस्वीर के सामने बैठ करके और अपने घर में भी अपने उपकिया जा सकता है और ग्यारा दिन करने के पश्चात में प्राता काल उटते ही मंतर का सिर्फ तीन बार उचारण जरूर करें तत्पष्चाद यमंतर स्वयमसिद रहता है और किसी भी आवशिक कारे में जाने से पूर्व तीन बार इस मंतर का उच्चारण करके अगर आप जाएंगे आवशिए ही आपको सफलता प्राप्त होगी इस मैसल देर नहीं है धन्यवाद